दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको हैवेल्स Lloyd एयर कंडीशनर के एक ऐसे फीचर के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में आपको हैवेल्स Lloyd की टेक्नीशियन ने भी हो सकता है कि नहीं बताया हो। दोस्तों, इस फीचर का नाम है installation check का फीचर और इस फीचर को यूज़ करके आप अपने एयर कंडीशनर का installation का स्टेटस चेक कर सकते हैं, यानी कि आपका जो एयर कंडीशनर है वो प्रॉपर इंस्टॉल हुआ है या फिर नहीं हुआ है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि अगर एयर कंडीशनर प्रॉपर इंस्टॉल नहीं होता है तो आपको काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि आपको कूलिंग प्रॉपर नहीं मिलती या फिर आप एयर कंडीशनर के परफॉर्मेंस से बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं होते हैं। लेकिन आपको हैवेल्स Lloyd के एयर कंडीशनर में ये फीचर देखने को मिलता है और इस फीचर को यूज़ करके आप अपने एयर कंडीशनर के installation का स्टेटस प्रॉपर चेक कर सकते हैं। और आज के इस वीडियो में आपको मैं ये बताऊंगा कि इस फीचर को आपको कैसे यूज़ करना है। स्टेप बाय स्टेप अगर आप पूरी प्रोसेस फॉलो करेंगे तो दोस्तों इस फीचर के बारे में आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलेगी। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी तरीके के वैल्यूएबल वीडियोस आपको हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे, जो कि आपका नॉलेज बढ़ाते रहेंगे। Installation check का फीचर दोस्तों आपको हैवेल्स Lloyd के एयर कंडीशनर के सभी न्यू मॉडल्स में ज़रूर देखने को मिल जाएगा। वैसे दोस्तों अगर हम बात करें कि दो साल या तीन साल पुराना कोई भी एयर कंडीशनर आपका है तो उस एयर कंडीशनर के अंदर आपको ये फीचर ज़रूर देखने को मिलेगा, लेकिन सभी मॉडल में ये फीचर अवेलेबल नहीं है। बात करें इसकी प्रोसेस की दोस्तों आपको दो प्रोसेस यहाँ पर मिलेगी इस फीचर को चेक करने की। एक तो दोस्तों आपको हैवेल्स Lloyd एयर कंडीशनर के साथ जो ये बुक मिली है, बात करें जिसकी यूजर मैनुअल्स मिली, जिसके अंदर सारे फीचर्स दिए हुए हैं, इसके पेज नंबर 26 पर आपको विजिबल हो रही होगी इसकी इंफॉर्मेशन, जहां पर आप जो है वो प्रॉपर तरीके से इस फीचर को यूज करके installation check जो है वो फीचर को यूज कर सकते हैं। इसके अलावा एक और प्रोसेस है, वो है दोस्तों हैवेल्स Lloyd की वेबसाइट के ऊपर, और वेबसाइट का नाम है दोस्तों my Lloyd dot com, और यहाँ से भी आपको installation check के प्रोसेस की फीचर की जो प्रोसेस है वो देखने को मिल जाएगी। आपको केवल जो स्टेप फॉलो करनी है वो मैं आपको बता रहा हूँ, उसके थ्रू आपको फॉलो करनी है। आपको just my Lloyd dot com website पर विजिट करना है, एयर कंडीशनर सेक्शन को आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों एयर कंडीशनर के किसी भी मॉडल को आप सेलेक्ट करें, वहां पर आपको व्यू ब्राउज़र का एक बटन विजिबल होगा, आपको जस्ट उस बटन को जो है वो प्रेस करना है। उसके बाद दोस्तों एक ब्राउजर ओपन होगा जिसके अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी हुई है। आपको जस्ट कुछ पेज टर्न करना है और जैसे जैसे आप कुछ पेज टर्न करते जाएंगे आपको installation check का एक पेज विजिबल होगा। वहां पर दोस्तों आपको पूरी प्रोसेस दी हुई है। अब यहां पर आपको ब्राउजर के ऊपर पूरी प्रोसेस जो है वो स्टेप बाय स्टेप मेंशन की हुई देखने को मिल रही है। दोस्तों आप इस फीचर को केवल जो है वो स्टैंड बाय मोड पर ही यूज कर सकते हैं, यानी कि आपके एयर कंडीशनर की जो पावर सप्लाई है वो ऑन होना चाहिए, लेकिन एयर कंडीशनर जो है वो रिमोट कंट्रोल से ऑफ होना चाहिए। दोस्तों रिमोट कंट्रोल के ऊपर आपको डिस्प्ले बटन देखने को मिलता है और डिस्प्ले बटन नॉर्मली हम जो है वो एयर कंडीशनर के इंडोर यूनिट में जो भी टेम्परेचर विजिबल होता है उसे ऑन या ऑफ करने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन डिस्प्ले बटन के थ्रू ही दोस्तों आपको installation Check feature को भी यूज़ कर सकते हैं। स्टेप नंबर टू ये है कि दोस्तों आपको डिस्प्ले बटन को कम से कम छः बार प्रेस करना है, यानी कि छः बार आपको प्रेस करना ही है दस सेकेंड के अंदर ही अंदर। जैसे ही आप प्रेस करेंगे दोस्तों तो फिर इंडोर यूनिट पर एलईडी लाइट्स जो है वो ब्लिंक होगी और चार बार बीप साउंड प्ले होगा। बीप साउंड प्ले होने के बाद तीन मिनट के अंदर अंदर आपको डिस्प्ले बटन को ही दो बार दोबारा प्रेस करना है। उसके बाद दोस्तों एयर कंडीशनर जो है वो installation Check feature को शुरू कर देगा और ये चेक करेगा कि आपके एयर कंडीशनर का installation जो है वो प्रॉपर हुआ है या नहीं हुआ है। टोटल पंद्रह टेस्ट होंगे, जिसके अंदर इंडोर यूनिट के आठ टेस्ट होंगे और आउटडोर यूनिट के सात टेस्ट होंगे। और इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में दोस्तों दस से पंद्रह मिनट का समय लग सकता है, तो आपको उस दौरान कुछ भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एयर कंडीशनर जो है वो प्रोग्राम रन करेगा और प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप ये चेक करेगा कि आपके इंडोर यूनिट के क्या क्या टेस्ट हो रहे हैं या आउटडोर यूनिट के क्या क्या टेस्ट हो रहे हैं। और ये सारी प्रोसेस बिल्कुल आप देख भी सकते हैं। और ये आपको दोबारा देखने के लिए क्या करना होगा कि दोस्तों एसी को जस्ट पावर ऑन बटन से आप ऑन कर दें तो फिर कुछ इस तरीके से बैकग्राउंड में आपको प्रोसेस रन करती हुई दिखेगी और कुछ इंडिकेशन यानी कि कुछ कोड या फिर जो एरर है वो आपको इंडोर यूनिट पर विजिबल होंगे। लेकिन ये एक नॉर्मल प्रोसेस रन हो रही है और एयर कंडीशनर ये चेक कर रहा है कि आपके एयर कंडीशनर का installation प्रॉपर हुआ है या नहीं हुआ है। जब कभी भी ये प्रोसेस रन हो रही होगी तो एयर कंडीशनर के इंडोर यूनिट से आपको कूलिंग देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन जब कभी भी ये प्रोसेस पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी तो एयर कंडीशनर के ब्लोअर से आपको कूलिंग जो है वो प्रॉपर देखने को मिल जाएगी। उस दौरान दोस्तों आपको ये करना है कि आपके एयर कंडीशनर को दोबारा आपको ऑफ करना है और दोबारा अगर आप उसे ऑन करेंगे तो जो भी स्टेटस होगा, यानी कि अगर आपका installation प्रॉपर हुआ है तो एयर कंडीशनर के डिस्प्ले पर आपको गो का सिंबल विजिबल होगा, यानी कि जी ओ गो का सिंबल विजिबल होगा। इससे कि आपको ये पता चलेगा कि आपका एयर कंडीशनर जो है वो प्रॉपर इंस्टॉल हो चुका है। लेकिन installation में कोई प्रॉब्लम है तो फिर N G error code symbol visible होगा, जिससे कि आपको ये पता चलेगा कि आपका एयर कंडीशनर जो है वो प्रॉपर इंस्टॉल नहीं हुआ है। तो इस प्रोसेस को करके दोस्तों आप अपने एयर कंडीशनर का installation प्रॉपर चेक कर सकते हैं। एक सिंपल सी प्रोसेस है जिसकी स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस फॉलो करनी है। उसके बाद आप आपके एयर कंडीशनर का installation का स्टेटस प्रॉपर चेक कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो को डिटेल में स्टेप बाय स्टेप अच्छे से समझने के बाद आप इस feature के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन जरूर समझ पाए होंगे। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो और आपके लिए यूजफुल ज़रूर रहा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आपके कोई सवाल हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, आपके सवालों का रिप्लाई आपको हमारी ओर से मिल जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।